सो हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? 17 जनवरी की प्री मार्केट रिपोर्ट में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले देखेंगे एचडीएफसी का रिजल्ट कैसा रहा, निफ्टी और BankNIFTY के बारे में डिस्कशन होगा, देखेंगे एफआईडीआई क्या बाय सेल करके गए हुए हैं, रिटेलर्स और सब क्लाइंट की पोजीशन को देखेंगे। हम देखेंगे कि सेक्टर वाइज परफॉर्मेंस कैसा था, टॉपर्स और लूजर को जानेंगे, पूरे मार्केट का एनालिसिस होगा। उसके बाद वर्ल्ड मार्केट को डिस्कस करेंगे, देखेंगे इंडियन एडीआर सभी क्या दिखा रहे हैं, डाउ फ्यूचर्स कैसे शो कर रहे हैं, इस एक दो दिन जो बचे हुए वीक की उस इवेंट को डिस्कशन किया जाएगा और फाइनली हम देखेंगे अपकमिंग रिजल्ट और टेक्निकल एनालिसिस के साथ पूरे वीडियो को खत्म करेंगे। तो चलो ज्यादा बातें ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो Nifty, sorry HDFC bank result बहुत जबरदस्त, देखने में पानी पानी हो जाओगे आप। 34% का प्रॉफिट बढ़ा हुआ है, 163 बिलियन रुपीस का प्रॉफिट हो चुका है यहाँ पे, 12 बिलियन के रूपी प्रोविजंस है, इन्वेस्टमेंट बढ़ा है, सब कुछ अच्छा अच्छा। पहली बार अगर कोई <laughs> एमबीए पढ़ करके वहां पे रीड करने जाएगा तो ऐसा लगेगा कि नहीं, पूरा घर बार बेच दो, गहना बेच दो और सारे के सारे पैसे एचडीएफसी बैंक पे लगा दो, आसमान को छू जाएगा। और दो दिन से उनकी प्राइस एक्शन मूवमेंट भी वही दिखा रही थी, लेकिन एक्चुअल में उतना भी खास अच्छा रिजल्ट नहीं है, बुरा नहीं है वो भी मानते हैं, लेकिन ये फ्लैट साइड रिजल्ट है। उसी वजह से आज एचडीएफसी बैंक जाते जाते भी भागा नहीं है उतना ऊपर। ऊपर जाता था सेल ऑफ आता था, ऊपर जाता था सेल ऑफ आता था। चिपकाया गया है रिटेलर्स को, रिटेलर्स को बहुत बुरी तरीके से फंसाया गया है। देखते हैं निफ्टी के अंदर देखो हमारे पास फ्लैट ओपनिंग, पूरे दिन फ्लैट ट्रेडिंग। आप देखो ना, अगर आप देखो 12 बजे तक तो कुछ मूवमेंट नहीं थी। स्मार्ट मनी ने कॉलर पुट बेच करके रखे हुए थे, पूरा दिन प्रीमियम मीटिंग किया, एक बार के लिए डिप दिया लेकिन पूरा बाइंग में चला गया। BankNIFTY सेम वे में, इसमें बड़ी बड़ी कैंडल तो बन रही थी, मतलब आपको स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी मिली होगी, लेकिन घूम फिर के 33 पॉइंट में इसने क्लोजिंग दी है। तो आज तबीयत से क्या बोलते हैं, प्रॉफिट लिया है किसने, सेलर्स ने। आज प्रीमियम मीटिंग की है जबरदस्त, कॉल पुट दोनों के अंदर प्रीमियम पूरे के पूरे मेल्ट डाउन हो गए थे। अगर आपने फिन निफ्टी ट्रेड किया हो तो भी भले, BankNIFTY ट्रेड किया हो तो भी भले, लेकिन रोना नहीं है, निराश नहीं होना है। आने वाला दिन और अच्छा होने वाला है। जितने दिन सेलर्स कमाते जा रहे हैं खुश रहा करो, क्योंकि बायर्स को भी कमाने का मौका देगा मार्केट। ये पूरा एक ही लाइन में घुमा करके रख दिया। यस, डीआईआई देखो 300 करोड़ का सेल मार के गए, एफआईआई ने 600 करोड़ का बाय कर लिया। मतलब <laughs> क्यों कर रहे हो ये, मत करो ना। 300 करोड़ का 600 करोड़ का आपको बाय सेल और वो भी एक दूसरे के सामने ही करना है तो रहने ही दो। ये बड़े बड़े नंबर देखो, एक बार मार्केट ऊपर जाएगा ये सेल करेगा, ये बाय करेगा, चलता रहेगा। हाँ, अब डेटा समझने वाला है, ध्यान से समझना।
रिटेलर्स हमारे पास कॉल और पुट दोनों बेच करके गया हुआ है, मतलब कोई एक डायरेक्शन में मूवमेंट चाहिए और विक्स को ऊपर जाना चाहिए। आज तो विक्स कूल ऑफ हो रहा था तो कॉल पुट दोनों लेकर के बैठे हुए हैं फिलहाल रिटेलर्स। प्रो उनके पास भी दोनों चीजें हैं, यहाँ पे पुट भी शॉर्ट है और कॉल भी शॉर्ट है। डेटा क्लियर होने वाला है एफआईआई से। एफआईआई के पास चार लाख जितने कॉल होल्ड है, जबकि बाइंग है उनकी पुट की साढ़े पांच लाख पुट की। मतलब देखने जाओ तो यहाँ पे FII versus retailers clear cut दिख रहा है पुट के अंदर। यहाँ पे तो फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, कॉल राइटर्स को फिर भी कमाने का मौका मिलेगा, लेकिन जो पुट राइटर्स हैं वो डेंजर में आ सकते हैं अगर मार्केट नीचे गिरना स्टार्ट किया तो, और जिसके चांस मैक्सिमम है, मैं अभी दिखाता हूं आपको। यहाँ पे देखो, ये डेटा थोड़ा और डिकोड करते हैं हम। हमारे पास इंडेक्स फ्यूचर को सॉर्ट किया गया है। अब इंडेक्स फ्यूचर को सॉर्ट करने का मतलब साफ है कि मार्केट को नीचे ले जाना है, ये पहली बात। निफ्टी में फिर भी बाएंगे, लेकिन वो इसके सामने बैलेंस करने के लिए की होगी। अच्छा मजा यहाँ पे आ रहा है, देखो फिन निफ्टी के अंदर जबरदस्त सेलिंग है, ऑप्शंस की सेलिंग, मतलब वो मंथली एक्सपायरी या फिर रोल ओवर किए होंगे आगे वाले एक्सपायरी के अंदर, जिसमें वो प्रीमियम मीटिंग करेंगे, बहुत दूर की पोजीशन उन्होंने मंथली में शिफ्ट की होगी। मजा कहाँ पे आएगा, banknifty और निफ्टी दोनों जगह पे ऑप्शन बाइंग हुई है। अगर स्मार्ट मनी ऑप्शन बाइंग करती है, एफआईआई ऑप्शन बाई करते हैं, तो वो डायरेक्शनल मूव की तैयारी होती है, और ये कोई छोटा बड़ा अमाउंट नहीं है, बहुत बड़ा अमाउंट है। तो कल के दिन में मोस्ट प्रोबेबली बहुत बड़ी वन डायरेक्शनल मूव आनी चाहिए, ऊपर जाए नीचे जाए डजेंट मैटर एट ऑल, लेकिन एक डायरेक्शन में जाना चाहिए। बहुत टाइम पास कर लिया। यहां से और डेटा क्लियर होगा, देखो दोनों जगह पे बियरिश, इंडेक्स फ्यूचर में भी बियरिश और ऑप्शंस के अंदर भी बियरिश। अब ये हमको उल्लू बनाने के लिए पोजीशन बनाई होगी तो कल पता लग जाएगा कि एक डिप दाने के बाद मार्केट कभी भी घूम के नीचे नहीं आएगा, लेकिन लोअर लो तोड़ते जा रहा है तोड़ते जा रहा है, तो कभी भी रिकवरी का सोचना मत, ये पेलेंगे। सेम वे में प्रो भी देखो, आपको दिख रहा है कि यहाँ पे उनके पास फ्यूचर के अंदर वो बुलिश है, लेकिन ऑप्शंस में वो जबरदस्त बियरिश है, और प्रो भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग हैंड माने जाएंगे। जबकि हमारे पास सामने देखो तो क्लाइंट है वो हमारे पास स्ट्रॉन्ग बुलिश है। फाइन, चलो नेक्स्ट देखते हैं। सेक्टर वाइज देखो तो 17 स्टॉक अप थे जबकि 33 डाउन थे। फार्मा, रियल्टी, IT इन सब में सेल ऑफ था, जबकि मेटल और ऑयल के अंदर बाइंग थी। यस, टॉपर्स में हमारे पास बीपीसीएल, मतलब रैंडम स्टॉक थे, यहाँ पे कोई सेक्टर वाइज यहाँ पे कुछ ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा। IT के अंदर प्रॉफिट बुकिंग आना स्टार्ट हो चुकी है। हाँ देखो ओवरऑल मार्केट आज ही नेगेटिव हो चुका था पूरे का पूरा। 1700 डिक्लाइन थे, सामने सिर्फ 800 हमारे पास एडवांस थे।
लेकिन ये और नंबर बिगड़ सकते हैं आने वाले दिनों में। देखो एशिया पूरा डाउन, एशिया में चाइना को छोड़ दो तो बाकी सब कुछ डाउन था। चाइना की वजह से मेटल हमारे ऊपर था, वरना हमारा मेटल भी गिरता और निफ्टी को भी जबरदस्त गिरा था। पूरा हमारा देखने जाए तो एशिया डाउन था, हांगकांग दो परसेंट गिरा हुआ है, साउथ कोरिया एक परसेंट, ऑस्ट्रेलिया एक परसेंट, इसका डेटा आने वाला था तो नेगेटिव आया। यूरोप भी नेगेटिव, स्विस को छोड़ दो, छोटी सी इकोनॉमी है। यस, अमेरिकन मार्केट भी अभी भी नेगेटिव ही खुला हुआ है। विक्स उसका देखो नौ परसेंट जंप किया हुआ है, यूएस का विक्स है वो नौ परसेंट ऊपर है, पूरा मार्केट उनका नेगेटिव चल रहा है। हाँ, और अच्छे से देखना हो तो इंडियन एडीआर्स देखो, हम जिसको ढूंढ रहे हैं H D F C bank चार परसेंट डाउन। हो सकता है ये रिकवरी हो जाएगी सुबह तक, तो ये और ज़्यादा रिकवर हो जाएगा, लेकिन हमारा मार्केट खुलते खुलते क्या हाल होता है। विप्रो <laughs> जो पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह परसेंट ऊपर भाग रहा था, आज सात परसेंट डाउन भी दिखा दिया। तो मैं दो तीन दिन से आपको मना कर रहा था कि यहाँ पे बाई करने नहीं जाना है, नहीं जाना है, जितनी ग्रीन कैंडल बन रही है छोड़ दो, जाने दो। अगर आपने इस लेवल पे बाई किया तो फिर बहुत टाइम मिलेगा आपको प्रॉफिट मिलने में। डाउ फ्यूचर डेढ़ सौ पॉइंट डाउन है, गिफ्ट निफ्टी सेवेंटी पॉइंट डाउन है, लेकिन ये जितना ऊपर खुले उतना अच्छा है। देखो मैं चाहता हूं कि ये सेवेंटी पॉइंट में से सिर्फ फिफ्टी, थर्टी, ट्वेंटी पॉइंट जितने रह जाए, और एक बार के लिए बाई भी दिखाए मॉर्निंग में। मॉर्निंग में बाई हो रहा है, जाने देना। जैसे ही रेड कैंडल बढ़ना स्टार्ट करे वहां पे बिंदास सेल कर सकते हैं। सेम वे में ऑयल हमारे पास रेडनेस देखने को मिल रही है। इंडियन रूपी, हाँ देखो यहाँ से और पता लगेगा कि एफ आई आई क्या खेल खेल कर गए हैं। ये एक बजे का सीन है, ये जो आपको बीच में दिख रहा है ना, वो आप हमारे मार्केट के अकॉर्डिंग कन्वर्ट करोगे तो एक डेढ़ बजे हमारे पास इंडियन रूपी स्ट्रांग था, नीचे जा रहा था, लेकिन एक बजे के बाद उसने मुड़ के नहीं देखा, पूरे का पूरा ऊपर गया। और ये जितना ऊपर जा रहा है मतलब इंडियन रूपी वीक हो रहा है, फिर से 83 प्लस चला आया है, तो हमारे मार्केट से पैसा निकला हुआ है। इंडियन रूपी का वीक होने का मतलब साफ है कि हमारे मार्केट से रुपया निकला हुआ है, मतलब डॉलर्स हैं वो स्ट्रांग हुआ है। एनीवे, ये देखो ऑस्ट्रेलिया का डेटा नेगेटिव आया हुआ है। कल के डेटा की बात करें तो चाइना का प्रोडक्शन डेटा है, जीडीपी डेटा है, और इन्फ्लेशन डेटा भी हमको ब्रिटेन और यूएसए का देखने को मिलेगा, रिटेल सेल्स का डेटा। कल के रिजल्ट की बात करें तो एशियन पेंट, एल माइंड ट्री का है, आईसीआईसीआई का, आईआईएफएल फाइनेंस, उन सबके रिजल्ट हैं। वेरी गुड, क्या जबरदस्त ब्रेकआउट दिया हुआ है। ये ब्रेकआउट अगर नीचे आ गया तो फिर मजे ही मजे होंगे, बड़े प्यार से हम कमा सकते हैं। bankNIFTY के अंदर अभी भी कुछ ऊपर की साइड नहीं गया है, अभी भी रेंज में ही है, लेकिन H D F C bank कर कर गिर रहा है तो यहाँ पे भी गिरने के चांस होंगे।
यहाँ पे देखो ध्यान से, जबरदस्त कॉल राइटिंग हुई है। मार्केट अगर ऊपर जाने वाला था तो ये कॉल राइटिंग नहीं होती, और कॉल राइटिंग किसने की है? स्मार्ट मनी ने। उसके सामने एक 48,000 पे पुट राइटिंग जबरदस्त है, और वो पुट राइटिंग किसकी है? वो सारे के सारे प्रो है उनकी है, सॉरी प्रो कहाँ पे, क्लाइंट की है। तो बब्बर शेर फंसने वाले हैं। ये भी देखो बड़े बड़े आपको बार देखने को मिलेंगे कॉल राइटिंग के, पुट राइटिंग में कुछ नामो निशान नहीं है। तो किन बहुत सारे लोगों को पता होगा कि एच डी एफ सी का रिजल्ट है वो थोड़ा नेगेटिव आने वाला है, उसी के चलते हमारे पास उसका एडीआर भी डाउन है। ये अभी देख करके लग रहा है, इसको देख करके अगर खुलते ही पुट लेकर के मत बैठ जाना, नुकसान हो सकता है। मेरी एक भी बात मत मानना, अपना पैसा अपने तरीके से मैनेज करो। जो मुझे लग रहा था वो मैंने एक्सप्रेस किया। मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूँ और ना ही मेरी कोई ऑथेंसिटी है। कल का लाइव मार्केट देखो, मॉर्निंग में भी देखो पूरे वर्ल्ड मार्केट कैसे कर रहे हैं, उसके हिसाब से अपना डिसीजन बनाना। आपके पैसे हैं तो संभाल के ट्रेड करो, किसी भी यूट्यूबर की बात में मत आओ। Fine, that's all in this video. Thank you so much. Please like and subscribe. Thanks a lot.